जैपूर शहर विश्व धरोवर शहर है यहां एतियासिक इमारतों से लेकर भवे और शांदार मंदिर बने हुए हैं जिसके करण जैपूर को छोटी कासी भी कहा जाता है गुलाबी नगरी में हर इतियाशिक धरोर और मंदिरों को शांदार तरीके से सहज कर रखा गया है ऐसा ही जैपूर की चोड़ा रास्ता बाजार में इस्तित भगवान शिव को समर्पिक तारकेश्वर महादेव मंदिर जिसका इतियाश जैपूर की बसाओट से भी पहले का है यह मंदिर सोल्वी सताबदी में अस्तितु में आया था इस शिव मंदिर की स्थापत्य कला में राजस्तानी स्थापत्य और स्थानी संस्कृत्य की जलब देखने को मिलती है इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि जिस स्थान पर यह मंदिर बना हुआ है उस स्थान पर किसी समय समसान घाट और भारी संक्या में तारकेश्वर महादेव पड़ा इस मंदिर में भगवान संकर का शिवलिंग स्वयबूत प्रकट हुआ था इस सिवलिंग के दर्सन सबसे पहले एक मंदिर के पुजारी नहीं किये थे बाद में इस मंदिर का निर्माण भवी रूप से करवाया गया यह मंदिर बाजार के बीचों बीच बना हुआ है इस मंदिर की वास्तू कला और डिजाइन उस समय के जैपूर रियासत के वास्तूविद पंडित विद्यादर जी ने इसके निर्माण की रूप रेखा तयार की थी इस मंदिर को पहले ताड़कनाथ के नाम से भी जाना जाता था इस शिव मंदिर के परती जैपुर वासियों की घहरी आसता है और यहां पूरे साल बर भक्तों का ताता लगा रहता है इस मंदिर की एक विशेश मानेता है कि भगवान संकर के सिवलिंग को 51 किलो दूद और घी से अभिशेख करने से भगवान संकर भक्तों की सभी मनोकामनाय पूर्ण करते हैं साथ ही मंदिर में स्थापित भविन नंदी महाराज को भक्त अपनी परिशानियां बताते हैं और नंदी महाराज भक्तों की समझ्चाओं को भगवान सिव तक पहुंचाते हैं इस मंदिर में 50 महीने की तरह पूरे सालवर भक्तों का ताता लगा रहता है इस मंदिर के बारे में यहां के पुजारी बताते हैं कि यहां जब से इस मंदिर की स्थापना हुई है तब से यहां भगवान शंकर की अखंड जो जल रही है जो आज भी बरकरार है इस मंदिर में शिवरात्री के पर्व पर्देश बर से भगवान शंकर के दर्सन के लिए लाखों लोग आते हैं आईए बात करते हैं तारकेश्वर महादेव मंदिर के पुजारीजी से पर्व पर्व प्रवत के पैड़ा बीच में से जो बहुलना अगट हुए इतनी हिंकाना राष्टी चाहादी अ क्रता वर्वत आमारी पुर्वत तो शिवर अपासुट से सब्या पहले उनको उतल शंदी है वह यहां से वापुजा करने लगए कि राजा को पता चला वह ये सा मंदिर है कि रज्यापुर का रिर्मान हुआ तो विच्याजा तिवान के लट्टी तो शीव पासक्ती उनों ने इसे मंदिर का जुन्नो धार कर रहा और हम लोगों को ये मंदिर राजाईदी करफ से बेट किया है जब कि हम रहन कर इंपीस्त बोले नाची से वह बोला करें जो भी विच्टी निहाज़त के मंदिर श्री तार्टे तो नाथ बोले नाथ के प्रात्ना करता है उसकी सबीन मनों का अमनाए उन्न होती है विशेश का है नाथ बोले नाथ के ताव मनदूर कि क्यावन के लोग